हेलो स्टुएंट्स तो आज अपने class 12 के 7.3 एकसाज करेंगे differentiation जिसमें अपने पास पहले उससे क्या पढ़ेंगे हम as first फलन और स्पस्ट फलन as first फलन और स्पस्ट फलनों के अब कलन करना सीखेंगे हम स्पस्ट फलन कौन से होते हैं और as first फलन कौन से होते हैं यह हम जानते हैं स्पस्ट फलन वो होंगे students जिसमें आप जो उसमें चर हैं x और y उन दोनों को आप अलग-अलग कर सकते हो जैसे कि मैंने यहाँ पर y बराबर sin square x प्लस 2x लिखा तो इसमें आपके पास clear है कि y आपका अलग है और x के जो पाद है वो एक side है यानि x की जो terms है और y की terms एक side है तो इस तरह के फलन को हम क्या कहते हैं स्पस्ट फलन कहते हैं as first फलन कौन से होंगे students जिनमें हम x और y को अलग नहीं कर सकते पूरी तरह से जैसे कि 2x प्लस 3y is equal to sine y तो यहाँ पर हम सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ इसे एक तरफ y के कर लेंगे लेकिन आपका y सिर्फ y में नहीं होगा इसके आगे भी होगा ठीक है क्योंकि यहाँ पर हमें क्या करना होगा x के सापेक्ष आउटकलेज करना है यानि dy dx निकालना होगा x के सापेक्ष आउटकलेज करकर जैसे कि हम आपको फर्स्ट कोशिन पर लेके चलता हूं स्टुरेंट्स तो फर्स्ट कोशिन जैसे हमारा क्या है 2x प्लस 3y is equal to sine y यह हमारा इस कास्ट्स क्या है 7.3 का first question का first part है जिसमें हमें क्या ग्याद करना है dy dx यह हमें ग्याद करना है यानि x के सापेक्ष हमें क्या करना है इसका आउटकलेज करना है तो यहाँ पर हम y को एक तरफ तो कर सकते हैं लेकिन उसमें जब हम x के सापेक्ष अब कलंग करेंगे तो वह हैं पूरी तरह से नहीं हो पाएगा जैसे कि अब हम इसका x का सापेक्ष अब कलंग करने पर तो क्या होगा स्टुट्ट सभी पतों का होगा यह दोनों प्लस में हैं तो d by dx x के सापेक्ष कर रहे हैं 2x प्लस d by dx 3y is equal to d by dx sin y तो पहले यहाँ पर हम 2x का करेंगे तो 2 x में से क्या जाएगा 2 बार आ जाएगा dx by dx प्लस यहाँ से 3 students बार आ जाएगा dy upon dx अब यहाँ पर बात करते हैं students देखो हमें dy dx निकालना है तो यहाँ पर भी y है तो पहले हम students का करते हैं power का power तो है नहीं इस पर अब किसका करेंगे फिर sign का sign का करेंगे तो क्या जाएगा students course और कौन जो भी होगा कौन एंगल क्या है वारा y है y आ गया अब हम किसका करेंगे students सिसी के multiply में y का तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ रहा है students dy dx दो जगा आ रहा है हमें dy dx निकालना है तो हम इस dy dx को उधर shift कर देंगे तो यह उधर चला जाएगा तो यहाँ पर यह 2 dx से dx कट गया 2 बराबर कितना आ गया students course y dy dx minus 3 dy upon dx अब यहाँ से common क्या रहा students dy dx हम common ले लेंगे तो क्या रह जाएगा हमारे पास course y minus 3 और equal में क्या रहा गया 2 यह हमारा step किसमे students इसके साथ multiply में है तो multiply वाला कहां चला जाएगा divide में तो dy dx हमारे पास क्या रहा गया students 2 upon course y minus 3 इस तरह से हम क्या करेंगे इसका dy dx निकालेंगे यह हमारे लिए क्या एक asbest fallen है बाकि हमें इन पे जादा ज्यानी देना हमें तो direct dy dx ही देखना है निकालना है और वो हम इस तरह से निकालेंगे x square plus x y plus y square is equal to 200 तो इसका भी हम क्या करेंगे students x के साथ एक स्क्राइगे अब क्लिष करेंगे तो यहां पर हमारे पास सभी अलग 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 पाद है अब यहां से भी हम y क्या कर सकते है अलग नहीं कर सकते d by dx x square का करेंगे plus d by dx x y plus d by dx y square d by dx 200 सभी का हो गया अब x square का अब क्लिष करेंगे तो क्या आएगा पावर आ गया जाती है और x में से पावर क्या हो जाएगी कम हो जाएगी 2x इसके बाद हम x का भी करते है तो x का x के साथ इक्ष करने पर क्या आएगा students 1 आ जाएगा plus यहां पर x भी और y भी है तो यहां पर यह दो फलन हो गए दो फलनों का अवक्लिष हम कैसे करते हैं जब गुणा में होते हैं दो अवक्लिष फलन तो x सेम रह गया एक दूसरे का अवक्लिष हो गया y का अवक्लिष करते हैं x के साथ इक्ष plus y सेम x का अवक्लिष x के साप इक्ष प्लस अब y स्केर का करेंगे तो पहले किसका करते हैं power का 2y अब किसका करेंगे y का dy dx 200 तो हमारा क्या है constant है और किसी भी constant का x के साप इक्ष करेंगे तो क्या आएगा 0 आएगा अब यहां से dx से dx कट गया अब dx y upon dx और dy upon dx यहां भी यह दोनों जुग है इन दोनों step को तो हम उदर बेज देंगे और इसमें से हम क्या करेंगे dy dx से कॉमल ले लेंगे तो यहां से जब हमने कॉमल लिया x plus 2y रह गया इन दोनों step को हमने उदर बेज दिया तो यह minus के 2x और minus के y हो गए dy dx यह हमारा multiply में step है तो यह divide में चला जाएगा 2x minus y upon x plus 2y तो यह हमारा क्या आगया इसका स्टूट्ट से differentiation आगया x के respect में root x plus root y is equal to root a second question का first part इसका भी हमें क्या करना है differentiation करना है differentiation with respect to x x के साफ़े का उखलच तो पहले हम किसका करेंगे root x का करेंगे सभी का लग-लग करना है plus फिर root y का equal root a का उखलच तो root x का उखलच हमें पता students क्या होता है 1 upon 2 root x plus यहाँ पर हम पहले root का करेंगे तो 1 upon root y अब y का करेंगे तो क्या जाएंगे d by dx यहाँ पर x हाई नहीं तो इसका क्या जाएंगे 0 अब हम यहाँ से divide x निकालेंगे तो step को इधर भेजेंगे d by dx 1 upon 2 root y equal minus 1 upon 2 root x यह divide में यहाँ पर multiply में चला जाएगा d by dx is equal to minus 2 root y upon 2 root x 2 से 2 कट गया यह क्या आगया अपने पास minus root y upon x दोनों पर root है हमने combine नहीं कर दिया root एक पर ही कर दिया इस तरह से students हम क्या करेंगे? इंका तो 10 का करेंगे पहले 10 x minus y plus d by dx 10 x minus y is equal to d by dx 4 तो पहले हमें क्या दिख रहा है? 10 दिख रहा है तो 10 का आपकर दिख करेंगे क्या हैगा? 6 square x होता है यहाँ पर x का है हमारे पास x minus 1 10 का होने के बाद हम 10 के अंदर जाएंगे इसके कौन का भी करेंगे? d by dx x minus y plus अब हम 10 का फिर से करेंगे पहले 10 का होगा 10 square x minus so students यहाँ पर plus है x minus y अब हम 10 का होने के बाद 10 के अंदर जो x minus y है इसका भी करेंगे equal में 4 constant है constant का अब करेंगे क्या होता है? हमेरे पास 0 होगा sex square x plus y multiply अब यहाँ पर हम x का अब क्लेज करते हैं तो x का क्या है? तो x के साब x 1 आए गया और y का x के साब x करेंगे तो हम इसे क्या लिखेंगे? d by dx plus sex square x minus y यहाँ भी x का 1 आए गया और y का क्या गया? अब यहाँ आए इसे क्या करना होगा? इन दोनों का multiply करना होगा sex square का अदर multiply कर देंगे तो क्या आजाएगा हम आए पास? sex square x plus y plus sex square x plus y dy dx दोनों का अदर multiply होगा इसका अब sex square minus x minus y का हम इससे multiply करेंगे तो पहले बंद से हुआ sex square x minus y minus sex square x minus y dy dx equal में 0 तो इस step में और इस step में हमारे पास क्या है? dy dx है यही हमें निकालना है तो इसको हम यहाँ पे तो common ले लेंगे और इन दोनों step को हम shift कर देंगे उदर बेज देंगे तो यहाँ से हमने डिवेट x common लिया तो क्या रह गया? sex square x plus y minus sex square x minus y equal minus sex square x plus y minus sex square x minus y तो यहाँ से हमें डिवेट x आ जाएगा यह सारा multiply में result है यह divide में चला जागा इसके बाग में चला जाएगा गुणा में है इसारा result क्या आ जाएगा? बाग में आ जाएगा तो यहाँ से मरपास क्या आ जाएगा? इस्टूंट समरा d by dx आ जाएगा plus 2 cos square y plus xy equal to 0 तो इसका भी इस्टूंट्स क्या करना है? x के सापेश differentiation करना है differentiation with respect to x तो सभी का अलग अलग करना है d by dx sin x plus 2 यहाँ पर constant and 2 को बार ले लेते हैं d by dx cos square y plus d by dx xy तो पहले सर्थ स्टूंट्स हम क्या करेंगे? sin x का करेंगे sin x का क्या आ जाएगा? cos x plus 2 अब सबसे पहले हम differentiation करते हैं स्टूंट्स power का power आ गया जाएगी और इसमें से एक power कम हो जाएगी power का होने के बाद जिस पर power है यानि cos पर है power तो हम cos का differentiation करेंगे d by dx cos y plus अब यहाँ पर यह फलन क्या है? गुणा में है गुणा माले फलनों का क्या करते हैं स्टूंट्स एक फलन सेम रहे लेते हैं x सेम दूसरे का अब कलज प्लस दूसरा सेम पहले का अब कलज equal में 0 0 का अब कलज 0 यह रहेगा हमेरे पास cos x plus 2 तूटू जा 4 cos y अब cos का करेंगे क्या जाएगा स्टूंट्स minus sin y उसके बाद हम cos का हो चुका है y का करेंगे y का क्या जाएगा स्टूंट्स d y d x plus x d y d x plus d x से d x कट चुका है y equal में 0 अब देके स्टूंट्स इस step में और इस step में क्या है हमेरे पास d y d x common है ले लेंगे और इस step को हम उदर बेज देंगे y को भी हम उदर बेज देंगे तो यहां से क्या आगे हमेरे पास यह minus 12 आजाएगा minus 4 cos y sin y d y d x plus x d y d x equal में minus cos x minus y यहां से अब d y d x common आजाएगा स्टूंट्स d y d x common आया क्या रह गया x minus 4 cos y sin y equal में minus cos x minus y इस step को हम कहां ले जाएगे इस students divide में ले जाएगे minus cos x minus y अपकों में x minus इससे students आप 2 into 2 आपस लिख लें cos y sin y यहां पर यह हमारी क्या बन की students identity बन चुकी है किसकी sin 2 y की minus cos x minus y x minus 2 sin 2 y sorry sin 2 y तो इस तरह से हमारा क्या हो जाएगा students इसका अब कलज हो जाएगा b part x root y plus y root x equal 1 तो इसका भी differentiation करेंगे with respect to x so students यहां पर यह दोनों ही क्या है गुणा में है और यह भी क्या है गुणा में है तो हम पहले इन दोनों के गुणा के फलनका करेंगे d by dx x root y plus d by dx y root x is equal to d by dx 1 तो अब यह दोनों में गुणा में है गुणा में फलनों का क्या करते हैं पहले एक सेम रहता है दूसरे एक आपकलज होता है प्लस फिर दूसरा सेम रहता है और पहले एक आपकलज हो जाता है यह तो हमारा इसका आपकलज हो गया प्लस अब इसका आपकलज करेंगे एक सेम दूसरे एक आपकलज प्लस दूसरा सेम पहले एक आपकलज यह इसका complete हो चुक है अब 1 का करेंगे तो क्या आएगा 0 अब यहाँ पे हम root y का करेंगे dx से dx कट गया प्लस y अब यहाँ पे root x का करेंगे तो root x का क्या आजएगा root x और फिर x का x के साब पिक्ष करेंगे तो क्या आजाएगा प्लस root x dy dx equal to 0 इसमें और इसमें हमारे पास क्या है dy dx है इसमें से हम common ले लेंगे और इस step को हम क्या करेंगे दूसरी तरफ shift कर देंगे भेज देंगे तो dy dx हमने common ले लिया तो हमारे पास क्या राज students x अपॉन में 2 root y और प्लस में यह root x रह गया equal इस पूरे step को उधर भेज देंगे तो यह क्या हो जाएगा negative हो जाएगा minus का minus root y minus y upon 2 root x यहाँ पर इसका आप LCM ले सकते हैं तो LCM क्या आजएगा हमारे पास students 2 root x इसके upon में 1 है तो इसका इससे multiply हो जाएगा minus 2 root xy minus y यहाँ भी आप students का हमारे LCM ले सकते हैं d by dx क्या आजएगा 2 root y x plus 2 root x plus y यहाँ भी 1 है 1 का इसमें divide किया यही आजएगा इसका उपर multiply कर दिया तो क्या बन गया 2 root xy d by dx तो यह divide वाला step multiply में चला जाएगा और multiply वाला divide में minus 2 root xy minus y इसके multiply में एक ही चला जाएगा 2 root y upon में 2 root x x plus 2 root xy 2 से 2 कट जाएगा और यहाँ से चाहें तो हम minus क्या कर सकते हैं students कॉमा ले लेंगे minus root y upon में root x 2 root xy plus y upon में x plus 2 root xy तो यह हमारा finally क्या आगा आपको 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 करवा रहा हूँ तो differentiation with respect to x differentiation करना है अपकोरीज करना है जो कौन है उसका करेंगे डी बाई डी ए एक्स एक्स वाई कर लिया प्लस यहाँ पर हमें दोनों फर्मूल किसमें दिख रहे हैं बाग में तो हम बाग वाला फर्मूला लगाएंगे बाग वाले में उख्लच कैसे होता है नीचे वाले का स्केर यहाँ पर Y है ये स्टैब रह जाएगा हमार बस इक्वल में X स्केर का वख्लच करेंगे X स्केर का वख्लच क्या जाएगा student 2 X मैंनस य का करेंगा dy dx अब हमें यहां से dy dx निकालना है तो पहले यहां से पहले इसका भी अब क्लच करें यह दो गुणा में फिलन है इसका अब क्लच किया नहीं हमने कोस x y dot x y का क्या होगा स्टुट्ट्स multiply में कर रहे हैं और इसमें हमारे दो step पाएंगे प्लस और k इसलिए हमने पहले इसका ब्रैकेट पड़ा लगा लिया x का x सेम y का अब क्लच प्लस y सेम x का अब क्लच प्लस y को अलग अलग डिवाइड कर देते हैं दोनों के बाग में तो यहां से y अपॉन y स्केर माइनस x अपॉन y स्केर dy dx dx से dx कट चुका है इक्वल में 2x माइनस dy dx अब इस कोस x y का अब क्या करेंगे यहां से dx से dx कट गया इस कोस x y का अंदर multiply कर देंगे तो यह क्या बन जाएगा कोस x y भुना में x dy dx प्लस y कोस x y प्लस यह y कट गया 1 अपॉन y minus x upon y square dy dx इस dy dx को भी हम इदर लेंगे तो यह किस का हो जाएगा students प्लस का हो जाएगा और इदर क्या रहेगा हमारे पास 2x रहेगा अब जिनके पास dy dx नहीं है हम उनको shift कर देंगे इसके पास नहीं है इसके पास नहीं है students तो क्या रहे जाएगा x cos x y प्लस y को सॉरी यह रहेगा ना हमारे पास minus x upon y square plus में 1 equal इसको ज़र shift कर देंगे 2x minus y cos x y minus 1 upon y अब यह सारा step हम क्या करें इसके डिवाइड में ले जाएगे यह सारा गुणा में है तो इसके क्या जलगा बाग में चला जाएगा और इससे महार पास क्या आ जाएगा इसका d by dx आ जाएगा fifth question का a part आप self करेंगे b part मैं करवा रहा हूं आपको और b part करने से पहले हम फलनों का थोड़ा सा समझते हैं अब इस बार हम अलग फलन का करेंगे जैसे लगू गुणक फलन है यानि logarithm फलन यानि हमें log कब लेना है जैसे कि जब आपके पास function के उपर function दिया हूं resistance y बराबर x के उपर x दे दिया मैंने देखिए x भी एक तरह का function है फलन है और दूसरा x ये भी है तो power में अगर फलन के उपर फलन होगा तब हमें क्या करना है log system का apply करना है जैसे कैसे करना है दोनों तरफ log लेंगे हम दोनों तरफ log लेने पर जब हम दोनों तरफ log लेंगे तो log y बराबर log x की power x आ जाएगा अब देखिए student जब x की power x है log का में पता है कि power को क्या करता है आगे लिए आता है तो log y बराबर ये power x उपर वाली आ गए आ जाएगी x log x जब ये power आ गए आ जाएगी तब ये दोनों फलन क्या हो जाएगे गुणा में हो जाएगे x गुणा log x अब इन दोनों का हमाई अवकलिस करना आता है गुणा का अवकलिस करना में आता है अब हम इसका पूरे फलन का क्या करेंगे अवकलिस करेंगे कैसे students ध्यान दे पहले लोग का करेंगे लोग का क्या होजएगा 1 upon y फिर y का करेंगे y का क्या होजएगा dy, dx क्योंकि x के साथ fix कर रहे है equal यह दोनों गुणा में है गुणा का क्या system है हमारे पास एक सेम रहेगा दूसरे का अब क्लिश करेंगी प्लस दूसरा सेम रहेगा पहले का अब क्लिश करेंगी तो यहां से मारे पास 1 upon y dy dx लोग x का क्या आता है 1 by x प्लस लोग x क्योंकि x का x के साथ fix क्या है 1 आ जाएगा और 1 हमने लिखने की जुरूत नहीं है इस x से x कट गया यह क्या आ गया 1 प्लस लोग x यह y क्या है एस्टोंट्स बाग में गुणा में यह y बाग में है यह इसके गुणा में चला जाएगा तो d by dx में रपस क्या आ गया y 1 प्लस लोग x यहां पर हम y का मान रख देंगे y का मान क्या है x की पावर x है d by dx is equal to x की पावर x 1 प्लस लोग x तो इस तरह से हमें इनके आउट कलेज करने है कब जब हमारे पास किसी function के उपर function हो फलन की पावर भी क्या हो एक फलन हो तब हमें दोनों तरफ कोशन में क्या करना है students लोग लेना है यह हमारा second का फिफ्ट का second part नहीं है second part इसके जैसे है उसमें हम कैसे करेंगे कब हमें लोग लेना है यह आपको श्रून स्द्यान रखना होगा जब हमारे पास फलन के उपर फलन होगा तो हमारे पास जो next question है वो क्या है x की पावर x प्लस y की पावर x is equal to a की पावर b देखो इसमें a और b तो क्या है एक पावर b इस पावर का मतलब नहीं है क्योंकि यहां पर यह क्या है अचर राशी है constant है अब इनका क्या करेंगे हम अब close करेंगे तो इसके लिए हम क्या करेंगे इन सबी को अलग अलग मान लेंगे इस step को हमने u मान लिया और इसको हम v मान लेंगे और इसको हम w मान लेते है अब हम इसका क्या करेंगे x के साब पे अब close करतेंगे तो क्या आजएगा श्रूंट सर्थ x के साब अब close du upon dx plus dv upon dx is equal to dw upon dx यह तीनों मान हमें निकाल कर इस समीकन के अंदर रखना होगा तब जाकर हमारे पास क्या आएगा dy dx आएगा जैसे पहले मैं du upon dx निकालूंगा तो मैं इस u step को लेता हूँ माना हुआ ना मैं माना u बराबर x की पावर x है तो यह x की पावर x है इसका उक्रजब ने अभी किया था दोनों तरफ लोग लेंगे लोग u बराबर लोग x की पावर x जिसका मैं आपको डारेट करके बताता हूँ कि d over dx क्या है था हमरे पास x की पावर x 1 प्लस लोग x यह आ जाएगा अब हम v वाले का करेंगे v का क्या है हमरे पास v बराबर x y की पावर x है तो y भी एक फलन और x भी एक फलन है तो फलन के उपर फलन है तो हमें लोग लेना होगा दोनों तरफ लोग लेने पर तो क्या आ जाएगा था च्ट्ट्ट्स लोग v बराबर लोग y की पावर x तो power हमारी क्या आ जाएगी students आगे आ जाएगी x log y अब उधर log x और log y क्या होगे तो अलग लग फ़लन है जो गुणा में है अब हम इसका क्या करेंगे अब close करेंगे differentiation with respect to x log का क्या हो जाएगा 1 upon v और v का करेंगे x के साफ़े तो हमें उसे क्या लिखना पड़ेगा dv upon dx इधर गुणा में है x सेम रख दिया log y का करेंगे तो 1 upon y और y का करेंगे तो dy dx क्यूंकि हम साफ़ेक्ष करने किसके x के plus log y सेम और x का x के साफ़ेक्षी करेंगे तो students क्या आएगा 1 आ जाएगा अब यहां से हमारे पास dv upon dx जो आ रहा है v का इधर गुणा हो जाएगा v का मान क्या है हमारे पास students है y की पावर x है तो y की पावर x गुणा x upon y dy dx plus log y इस step का भी हम अंदर क्या करेंगे गुणा करतेंगे y की पावर x गुणा x upon y dy dx plus y की पावर x log y यह हमारे पास क्या आगा है students है dv upon dx आया है अब हम dw upon dx निकालेंगे तो w is equal to a की पावर b और यहां पर तो हमें log लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यह हमारे पास क्या एक constant है अचा राशी है जब x ही नहीं है इसके अंदर तो उसका अखलच क्या आगया हमारे पास students differentiate zero आ जाएगा अब यह तीनों मान हम क्या करेंगे इस समिकण में रख देंगे इस समिकण में इस समिकण में तीनों मान रखने पर हमारे पास क्या होगा students तीनों मान जब आप इस समीकर्ण में रख दोगे तो यहां से आपको d by dx है जो common लिना होगा और d by dx जो हमरे पस आया है वो रिकाल कर बग की आप क्या करेंगे students उसको shift कर देंगे जैसे की x की power x plus x की power x log x plus y x power x x upon y d by dx plus y की power x log y equal to 0 तो यहां से इस step में और इस step में d by dx नहीं है तो इनको shift कर देंगे y की power x dot x upon y is equal to जब हमने इसको shift किया तो सभी क्या होगे minus क्या होगे लेकिन minus हमने क्या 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 है common ले लिया plus y की power x log y यह step हम क्या करेंगे इसके divide में ले आएंगे वो भी आप try करें अगर किसी को doubt होता है तो आप extra में doubt class में पूछ सकते हैं